विमुक्ति का रहस्य नामक पुस्तक का विमोचन कल दिनांक 16 दिसंबर को bhilai के अमित इंटरनेशनल होटल में होने जा रहा है, जिसमें बड़ी संख्या में शहर के गणमान्य नागरिक उपस्थिति दर्ज कराएँगे। यह पुस्तक निःशुल्क लोगों में वितरित की जाएगी। इसी विषय को लेकर पुस्तक के प्रकाशकों के द्वारा आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, जिसमें कि विमोचन से संबंधित जानकारी दी गई। 16 दिसंबर को शाम पाँच बजे इस पुस्तक का विधिवत विमोचन किया जाएगा। प्रकाशकों ने शहर के सामान्य नागरिकों से इस कार्यक्रम में आने की अपील की एवं निःशुल्क पुस्तक प्राप्त करने की बातें कही। कार्यक्रम के बारे में जानकारी देते हुए प्रकाशकों ने मीडिया को कुछ इस तरह से जानकारी दी।
अठारह गुणों को दर्शाती विमुक्ति का रहस्य नामक पुस्तक का विमोचन hotel Amit park international Supela में शनिवार को किया जाएगा। गौरतलब है कि विमुक्ति का रहस्य नामक पुस्तक का विमोचन 16 दिसंबर को bhilai अमित पार्क में किया जा रहा है। इस विमोचन में शहर की बड़ी गणमान्य शख्सियतों की उपस्थिति रहेगी। ये पुस्तक निःशुल्क लोगों को वितरित भी की जाएगी। बता दें, इस पुस्तक में सद्गुणों को बताया गया है। व्यक्ति अगर इन गुणों को अपने अंदर समा लेता है तो उसका जीवन अत्यंत ही सरल हो जाएगा और वो अपने जीवन में सफल भी होगा। पत्रकार वार्ता के दौरान पुस्तक विमोचन को लेकर इस तरह की जानकारी दी गई है।
ये विमुक्ति का रहस्य जो पुस्तक है कल रिलीज़ होने वाला है ये अमित पार्क में उसी के बारे में प्रेस कॉन्फ्रेंस रखा गया था। और इस बुक में हमने अठारह गुणों के बारे में बताया है। इस इसको श्रीमन नारायण श्री हरि कृष्ण जी के संदेशों में से देवासीर लंका दीप जी ने उनके बेटे देवासीर लंका जी ने निकाल कर इसको इसको संकलित किया है। और ये जो सद्गुणों जो सद्गुण है जो ये सब वेद ग्रंथों के अनुसार जो है इसको निकाल के बताया गया है। इस पुस्तक में सद्गुणों के बारे में होंगे, जैसे कृतज्ञता, भलाई करना, सौम्यता, विनम्रता, ऐसा बहुत सारे गुणों के बारे में लोगों इस गुण को जब आदमी समझता है, उस गुण के हिसाब से अगर आदमी जीता है तो वो सुख समृद्धि से अपना जीवन बिता सकता है और अमरता को प्रदान कर सकता है। ये आम आदमी को आप अगर कल आएंगे तो आपको अमित पार्क में पाँच बजे से नौ बजे इसका कार्यक्रम होगा। ये निःशुल्क ये सबको सबको फ्री दिया जाएगा। आप अगर आएंगे उस इस समय में आएंगे तो आप उस उस कार्यक्रम के बारे में जान सकेंगे। और एक ही भगवान एक ही देश जो हमारा मुख्य जो संदेश है उसके बारे में जान सकेंगे।
ग्रैंड ACN news के लिए शाहीन खान की report.